नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ खिलोनों की बर्फी सेयर करूंगी, जो की दिवाली पर मंगए जाते हैं, लक्समी पूजन के टेम पर, खिलोने वे हमारे बच गए थे, तो आज मैंने उनी से बर्फी तयार की है, तो चलिए देखते हैं, बर्फी को हमने किस तरह से खिलोनों की बर्फी बनाने के लिए, मैंने ये खिलोने ले लिए हैं, अब मैं इनको हिमाम दस्ते में डालकर कूट लोंगी, ये देखें फ्रेंड्स, मैंने उन खिलोनों को अच्छी तरह से कूट लिया है हिमाम दस्ते में, और ये काजू बदाम ले लिए हैं, इनको वि डाल लेंगे और यह एड़ कर लेंगे अपनी यह देखिए मैंने खिलोनों को इसमें एड़ कर लिया है अब हम इसको अच्छी तरह पका लेंगे चासनी हमारी गाड़ी हो चुकी है अब मैं इसमें गोला डाल लूँगी और काजू गदाम जब तक यह पकता है मैं अपने ठाले को तयार कर लूँगी एक ठाली ले ली है अब मैं इसमें थोड़ा सा घी लगाकर इसे चिकना कर लूँगी हमारा बैटर तयार हो गया है अब मैं इसे एक ठाली के अंदर निकाल लूँगी यह देखें दोस्तों मैंने अपने बैटर को थाली के अंदर ट्रांसपर कर लिया है अब मैं इसे थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रख दूंगे यह देखें दोस्तों मैंने काजू से इनकी सजावत कर ली है इसे हम किसी भी सेफ में काट सकते हैं अपनी पसंद के वर्फी यह देखें दोस्तों खिलोनों की वर्फी बनकर तयार है और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट होती है आप अभी अपने घर पर ट्राइ करके ज़रूर देखना और यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेर एंड सस्क्राइब करना बिलकुल न मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई